तो फाइनली दोस्तों रेसलमेनिया बैकलैश खत्म हो चुका है और रेसलमेनिया बैकलैश में the blood line ने Drew McIntyre और आर के ब्रो को हरा दिया। सबको ऐसा लग रहा था कि शायद Drew McIntyre और R K Bro the blood line को रेसलमेनिया बैकलैश में हरा देंगे, लेकिन the blood line ने सारी की उम्मीदों पर पानी फेर दिया और the blood line ने Drew McIntyre और आर के ब्रो को हरा के इस मैच को जीत लिया। अब सवाल ये उठता है कि wwe raw 9 मई 2022 में क्या क्या होगा। The blood line तो रॉ में आएंगे ही, लेकिन क्या the blood line Drew McIntyre और आर के ब्रो को टाइटल मैच देंगे या नहीं? तो ये सब सवालों के जवाब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए दोस्तों, अब करते हैं वीडियो को शुरू और जानते हैं कि wwe raw 9 मई 2022 में क्या क्या होगा। जैसे कि हम लोग पहले से जानते थे कि आर के ब्रो और the Usos के बीच में डबल टाइटल मैच हो रहा था, लेकिन इस डबल टाइटल मैच के बीच में Drew McIntyre आ गए और उसके बाद रोमन रेंस भी इन्वॉल्व हो गए और फिर ये मैच बन गया six man tag team match जो कि रेसलमेनिया बैकलैश में हुआ। और इस मैच का रिजल्ट तो हम सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि the blood line ने रेसलमेनिया बैकलैश में Drew McIntyre और आर के ब्रो को हरा दिया। अब आज के रॉ में यानी कि wwe raw 9 मई 2022 में the blood line जरूर आएंगे और उसके बाद हमें ये देखने के लिए मिल सकता है कि the blood line को चैलेंज करने के लिए वहां आ सकते हैं Drew McIntyre और R K Bro. Drew McIntyre Roman Reigns को चैलेंज करेंगे अनडिस्प्यूटेड wwe universal title के लिए और आर के ब्रो the Usos को चैलेंज करेंगे डबल टाइटल मैच के लिए। अब सवाल ये है कि क्या रोमन रेंस और the Usos यानी कि the blood line Drew McIntyre और आर के ब्रो को इस चैलेंज के लिए मानेंगे या नहीं। देखिए दोस्तों, काफी टाइम के बाद ऐसा हो रहा है कि रेसलमेनिया बैकलैश में कोई टाइटल मैच हुआ ही नहीं, यानी कि दोनों टाइटल wwe title और यूनिवर्सल टाइटल का मैच रेसलमेनिया बैकलैश में हुआ ही नहीं। तो अब नेक्स्ट इवेंट में रोमन रेंस अपने टाइटल को डिफेंड जरूर करेंगे और रोमन रेंस के अगले ओपोनेंट बनेंगे Drew McIntyre. बहुत दिनों से ये खबर आ रही थी कि Drew McIntyre Roman Reigns को चैलेंज कर सकते हैं और Drew McIntyre Roman Reigns को चैलेंज करेंगे wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। Drew McIntyre और रोमन रेंस के बीच की दुश्मनी को बढ़ाने के लिए Drew McIntyre को टैग टीम मैच में लाया गया और इसी वजह से six man tag team match हुआ, जहां एक तरफ Drew McIntyre Roman Reigns को चैलेंज करेंगे wwe undisputed universal title के लिए, वहीं दूसरी तरफ आर के ब्रो चैलेंज करेंगे the Usos को, वो भी डबल टाइटल मैच के लिए। अब सवाल ये उठता है कि क्या Drew McIntyre Roman Reigns को हरा के न्यू wwe यूनिवर्सल चैंपियन बन पाएंगे या नहीं, और क्या R K Bro double title champion बन पाएंगे या नहीं। मैं आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, इस बात के चांसेस काफी कम है कि Drew McIntyre Roman Reigns को हरा दे, लेकिन ये बात भी है कि अगर wwe में अभी कोई रोमन रेंस की जगह ले सकता है तो वो है Drew McIntyre. तो शायद wwe Drew McIntyre को यह मौका दे दे कि वो रोमन रेंस को हरा दे और बन जाए new WWE undisputed universal champion. और अगर हम लोग आर के ब्रो और the Usos की बात करें तो इस बात के चांसेस भी काफी ज्यादा है कि आर के ब्रो the Usos को हरा के new unified tag team champion बन जाएंगे। तो दोस्तों, आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप लोग किसके साथ है, the blood line के साथ है या आप लोग Drew McIntyre और आर के ब्रो के साथ है। और कमेंट में ये भी बताना मत भूलिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में wwe के नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.